ओम शांति। आपका प्रश्न है कि संग दोष क्या है? संग माना जिसके साथ है। अब उसके अंदर दोष क्या हो जाता है? दोष आने का कारण क्या होता है? उसे हम दोष कहते क्यों हैं? परमपिता परमात्मा सत्य है, उनका संग करने को कहते हैं सत्संग। परमात्मा के संग को क्या कहा जाता है? सत्संग, क्योंकि सत्य परमात्मा का संग है। परंतु जितने दुनिया में सत्संग है वो सत्संग नहीं है। परमात्मा ने कहा वो सब क्या है? संग दोष। वो भल कहते हैं सत्संग है, वो राम का सत्संग कर रहे हैं, माता का सत्संग कर रहे हैं, कृष्ण का सत्संग कर रहे हैं, किसी भी गुरु का, किसी भी मत का, विचार का, परंतु वो परमात्मा का संग नहीं है। उसमें उस संत के मुताबिक, उस गुरु के मुताबिक या उस देवता के मुताबिक जितने गुण हैं वो उन गुणों के आधार पर अच्छे हैं। जितनी भी अच्छी बातें हैं उतनी अच्छी हैं, परंतु वो कंप्लीट सत्य नहीं है। जैसे एक मटके के अंदर अमृत का घड़ा हो, उस अमृत के घड़े में हम एक बूंद जहर डाल दें तो क्या होगा? सारा अमृत जहर बन जाएगा। कितनी बड़ी ताकत है पॉइजन के अंदर कि वो अमृत को भी क्या कर देता है? जहर बना देता है। अब हमने उसे कैसे पहचान करेंगे? उसके लिए परमात्मा ने सीधा सा सीधा सा एक हमें मंत्र दिया है, सलाह दी है, केवल जो मैं कहता हूं वो सत्य है, केवल जो मैं कहता हूं वो सत्य है। अब आपने केवल मेरा ही कहना मानना है, मेरा ही कहना मानना है। अब परमात्मा आकर के क्या क्या कहना मानना है वो हमें कैसे बताते हैं? मुरली के माध्यम से बताते हैं। मुरली के माध्यम से परमात्मा कहते हैं क्या करना है, क्या नहीं करना है, उसी पर चलना ही सत्संग है। यदि हम उसको छोड़कर जाने और अनजाने में किसी भी देहधारी की मत पर चलते हैं, वो संपूर्ण सत्संग नहीं है, वो झूठ संग है। पिता का कहना मानना झूठ संग, माँ का कहना मानना झूठ संग, किसी दुनिया के जज का, वकील का, डॉक्टर का, इंजीनियर का, किसी का भी कहना मानना, वो सारा का सारा किसका है? वो संग दोष है। वो संग दोष परमात्मा की दृष्टि से है, परंतु देह की दृष्टि से नहीं।
देह की दुनिया में उनके मुताबिक चलना है, परंतु परमात्मा की दृष्टि में उनके मुताबिक नहीं चलना है, क्योंकि ये प्रश्न परमात्मा की दृष्टिकोण से पूछा गया है, क्योंकि परमात्मा ने कहा है कि संग दोष से बचे। तो जिस जहाँ पर मन मत पर मत आ गई, वो संग दोष हो गया। मन मत और परमत, परमत में सारे आ जाते हैं, चाहे वो ऋषि हो, संत हो, कोई भी प्रिय संबंधी हो, कोई भी हो, वो सारे के सारे संग दोष में आ जाते हैं, क्योंकि वो कंप्लीट नहीं है, वो कंप्लीट हमें गाइड नहीं कर सकते, संपूर्ण ज्ञान नहीं दे सकते। बाबा कहते बच्चे, यदि जो काम मैं करने के लिए कह रहा हूं वही काम आपकी मां कह रही है करने के लिए, तो भी आपने मां का कहना नहीं माना, तो भी आपने ये समझना है कि परमात्मा ने कहा है इसलिए मैं इसे कर रहा हूं। अंतर समझ रहे? क्या अंतर मिलेगा ऐसा करने से?
हमेशा परमात्मा की मत फॉलो करनी है।
क्यों? क्योंकि हाँ वो ट्रुथ है।
वही ट्रुथ है।
दूसरी बात, उसके कहने में पावर है। बेशक वही बात मां भी कह रही है, परंतु मां के पास वो पावर नहीं है जो पावर परमात्मा के पास है। जो अथॉरिटी से परमात्मा हमें दे सकते हैं, उतना अथॉरिटी से मां नहीं दे सकती, बाप नहीं दे सकता, दुनिया का कोई गुरु नहीं दे सकता। भल वही बात वो कह रहा है, क्योंकि वही वही टॉपिक एक मतलब एक एक्सपर्ट से समझाए, एक जो एक्सपर्ट नहीं है वो समझाए, बात तो दोनों ने एक जैसी बताई, परंतु एक्सपर्ट के बोलने में, एक्सपर्ट के बताने में जो ताकत होती है वो सामान्य के हाथ में नहीं होती। बेशक चैप्टर पढ़ाया उसने वैसे ही, बताया उसने वैसे ही, जैसे कि यहाँ मैं ले लूं कि मैं भी यदि कितना भी एक्सपर्ट अपने आप में बताऊं, परंतु जितना एक्सपर्टीज परमात्मा है, जितना अच्छी तरह परमात्मा समझा सकता है, कोई नहीं समझा सकता। मेरे सीनियर भी नहीं समझा सकते, क्योंकि परमात्मा सुप्रीम है। तो इसलिए संग दोष की पहचान कैसे है? जहां बाप की श्रीमत से विरुद्ध जो भी काम करने के लिए कहे, कर्म करने के लिए जहां से भी प्रेरणा मिले और वो कर्म बाप की श्रीमत के विपरीत हो, उसको पहचान लेना है। संग दोष क्या है कि परमात्म श्रीमत से हटकर जो भी कर्म है वो सारे के सारे किसमें आ जाते हैं? संग दोष में। अब बचें कैसे उससे? उसके लिए अपने आप को बैठकर बहुत अच्छी तरह से समझाना है कि परमात्मा जो है वो सर्वोच्च टीचर है, वो सर्वोच्च गाइड है, उसके मार्गदर्शन में चलने से ही हमारा भला है, हमारा कल्याण है। बल मेरे को यहाँ कोई भी नुकसान हो रहा है, परंतु वो परमात्मा की श्रीमत के अनुसार है, इसलिए मुझे वो करना ही करना, करना ही करना है। जो भी हो, लाभ हो हानि हो, परंतु परमात्मा की श्रीमत में चलने में मेरा कल्याण ही कल्याण है और किसी की मत में नहीं चलना है। ये बात जब आप अपनी बुद्धि को समझा देंगे, बैठकर तैयार कर लेंगे, माइंड मेकअप कर लेंगे, तो फिर आप बाबा की श्रीमत पर चलेंगे, फिर कोई गलती होने वाली नहीं है। बचने का यही एक तरीका है कि बाबा की श्रीमत क्या है, इस काम को करने के लिए वो अपने आप को बैठकर समझाना, अपने आप को तैयार करना, ये है संग दोष से बचना। तो संग दोष की पहचान नहीं करेंगे तो बच भी नहीं सकेंगे, क्योंकि जो भी वो कह रहे हैं उसके कहने को तुलना करनी है बाबा की श्रीमत के साथ। राइट है, बाबा भी वही कह रहे हैं करने के लिए, तो ठीक है, बाबा ने कहा है ये मैं कर दूं। और यदि वो लग रहा है कि बाबा की श्रीमत के विपरीत है वो बात, या उसमें कुछ कमी है, तो उस कमी को दूर करके बाबा की श्रीमत के अनुसार उसे करो। कहीं भी कहीं भी बाबा की श्रीमत को छोड़ करके करना माना संग दोष में अपने आप को फंसाना। जरा सा भी यदि हमने बाबा की श्रीमत को इग्नोर कर दिया तो वो गलती हो जाएगी और वो संग दोष कहलाएगी। तो इसलिए बाबा की श्रीमत क्या है, उसके लिए बाबा कहते बच्चे डेली मुरली सुननी है, डेली मुरली पढ़नी है। कहीं भी अहंकार ना आ जाए, मैं तो बहुत इंटेलिजेंट हूँ, मुझे मुरली को डेली सुनना है। तो डेली मुरली सुनते रहेंगे तो हमारे सामने श्रीमत एकदम अप टू डेट रहेगी, और श्रीमत अप टू डेट रहेगी तो संग दोष नहीं आएगा। नहीं तो कहीं ना कहीं मन मत पर मत मिक्स हो जाने के कारण गड़बड़ हो सकती है। डाउट है तो पूछो।
नहीं, डाउट तो यहाँ नहीं है। मेरा कल वाला जो क्वेश्चन था।
यदि कोई भी आपके मन में ऐसा प्रश्न उठ रहा हो जो ये बात आपको स्पष्ट ना हो रही हो, संग दोष से क्या है और संग दोष से कैसे बचे, क्योंकि दोष ही है जहां कमी है, तो आप nine two one three one zero six nine eight six पर व्हाट्सएप करें। ओम शांति।